हलो फ्रेंड्स इन दिस वीडियो आप लोगों को थोड़ा mcx और कॉमोडिटी ट्रेडिंग के बारे में बताऊंगा यह इंट्रोड़क्टरी वीडियो है पर इसको ध्यान से समझेगा इस वीडियो में आप लोगों को कुछ चीज़ें बताना चाहूंगा जो mcx और कॉमोडिटी ट्रेडिंग की तरफ आपको ले के जाएगा कि मैंने आपको आर्लियर वीडियो में बताया था कि इंडियन stock market के कई सारे segment है तो एक इसमें से segment commodity trading का भी है मेरे कई सारे clients है मेरे कई सारे दोस्त हैं जिनको बड़ी query आती है कि commodity trading करें तो करें कैसे कहां पर करें उसके क्या features हैं क्या advantage हैं क्या disadvantage हैं तो आईए दोस्तों मैं आपको इस video में कुछ clarification देता हूँ पहली चीज़ commodity trading इंडिया में BAC और NAC के platform के थुरू अभी तक नहीं होता था अभी तक यह होता था MCX के थुरू अब NAC को भी approval मिल गई है तो पहले मैं थोड़ा MCX के बारे में बताना चाहूँगा क्या होता है और MCX के थुरू काम कैसे किया जाता है तो MCX दोस्तो एक private company है MCX का full form है Multi Commodity Exchange यह limited This is the full form of MCX अब MCX के बारे में बताऊँगा कि MCX की company खुद ही stock market में listed है और उसका एक share price है तो MCX का जो share है दोस्तो वो भी trade होता है तो MCX में फाइदा क्या होता है trading करने का पहला आप कोई भी commodity में trade कर सकते है पहली चीज़ और trading के उसके कुछ basically कुछ trading hours होते है पहला MCX खुलता कितने बज़े है तो आप सभी को जानके ताज़व होगा MCX 9 बज़े खुल जाता है It starts at sharp 9 मतलब commodity trading morning के 9 बज़े start हो जाती है और यह कब तक चलती है It went on till 11.45 11.45 के 45 मिने तक MCX पे आप trade कर सकते है रात के मतलब सुबह 9 से रात के पौने 12 बज़े तक जो की तकरीबन बहुत जादा हुआ Near about it is more than 14 hour 45 मिनेट total 14 गंटे 45 मिनेट चलता है MCX trading अब आपको यह doubt हो रहा हो कि MCX में क्या-क्या हम लोग trade कर सकते है तो MCX में 3 कैटेगरी होती है पहला होता है Energy दूसरा होता है Precious Metal तीसरा होता है Base Metal मैं दूबारा रिपीट करूँगा पहला होता है Energy दूसरा होता है Previous Metal और तीसरा होता है base metals, तब energy में दो चीज आती है, जिसको कहते है crude और natural gas, ये दो होते है energy में, जिसकी trading हम लोग करते हैं MCX platform पे, दूसरी चीज जो होती है दोस्तो base metal, अब base metal के अंदर कई सारी चीज आती है, जैसे nickel, zinc, copper, और जो सबसे last में आता है, वो precious metal, उसमें दो तरीके के चीज होती है, जिसको हम लोग कहते है gold और silver, तो total मिला के, ये जितनी category आपको पताई गई, इसकी trading आप कर सकते हो MCX के platform पे, अब दोस्तों जो सबसे important चीज है, वो यह है कि MCX के trading के लिए आपका demat account होना जरूरी है, answer is absolutely yes, आपको एक MCX में आपने broker के तुरू account खोलना ह होगा, और वहीं पे आप MCX के platform पे trade करते हैं, तब MCX के platform पे, कहां पे trading होती है, क्या ये normal trading होती है, answer is no, MCX के platform पे केवल derivatives में trading होती है, मतलब आप future खरीच सकते हैं MCX के, कोई किसी भी contract के, या फिर आप option खरीच सकते हैं, option भी दोस्तों last year से ही start हुआ है, मतलब traditionally अभी तक केवल future में trade हो रहा था, future मतलब उसमें expiry होगी, जैसा कि मैंने आपको पुराने वीडियो में बताया हो, दूसरा क्या बताया हो, future मतलब उसमें contract होगा, तो दोस्तों, MCX की trading स्टार्ट करने से पहले, आज ही अपना DMAT account खुलवा हैं, और आपको कोई doubt होता है, तो आप हमे में जरूर comment में लिखें, और हम आपको definitely बताएंगे कि MCX trading कैसे, में कैसे account खुलवा के trading की जा सकती है, अज एक और चीज अब दोस्तों बताना चाहूंगा, MCX के account trading के लिए कितना fund की जरूरत है, तो दोस्तों, normally अगर आपके पास minimum अगर 1 lakh रुपीज का capital है, तो आप oil हो गया, gold हो गया, silver हो गया, उसके lots उठाना शुरू कर सकते हैं, और trading कर सकते हैं, अब इसके lots और इसके sizes हैं, वो different होते हैं, depending on the nature of investment and the nature of ticket size, हमारे पास जो client है, उनके हिसाब से हम लोग उनको recommend करते हैं, तो अगर आप नए हैं, और MCX में commodity trading करना चाहते हैं, सीखना चाहत हैं, तो definitely आप इस video को like करें, share करें और subscribe करें अपने दोस्तों को, और help करें, ताकि हम लोग और MCX के उपर नए-ने videos लेके आएं, और आप लोग को enlighten करें कि MCX में trading कैसे की जाती है, क्या-क्या फाइदे हैं, क्या-क्या नुकसान है, और बिना knowledge का तो दोस्तों stock market में काम कर करना बिल्कुल ही बिल्कुल ही बिल्कुल ही बिल्कुल ही जरूरी नहीं है और बहुत ही dangerous है, तो इसी सब दोस्तों के वर्ट के साथ मैं इस video को conclude करता हूँ, अगले वीडियो में आपको मैं MCX के उपर trading strategies और trading basics लेके आऊंगा, thank you so much